एवरीवन, आज हम लोग SURVEY का लेक्चर जो मॉड्यूल नंबर टू है और लेक्चर नंबर टू देखने जा रहे हैं, जिसमें वो बोले थे आपको कि ये सारी चीज़ें जो अभी मतलब कल के लेक्चर में जो देखे थे हम लोग कि बैक टेंजेंट क्या है, फॉरवर्ड टेंजेंट क्या है, इंटरसेक्शन एंगल क्या है, डिफ्लेक्शन एंगल क्या है, लॉन्ग कॉर्ड क्या है, इसको डिफाइंड करें ताकि आप सेमेस्टर एग्जाम में लिख सके। ठीक है, अगर ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम के व्यू से बताते तो इतना बता के छोड़ देते। ठीक है, आप समझ गए, ऐसे ऐसे क्वेश्चन भी बन जाता, लेकिन आपको एग्जाम में लिखना है, सेमेस्टर एग्जाम में लिखना है, तो उसी के अकॉर्डिंग बताया जाए ताकि बेटर रहे। ठीक है, आप लिख पाए वहाँ पे दो लाइन। ठीक है, तो बैक टेंजेंट क्या है, यहाँ पे से दो नंबर वाला क्वेश्चन पूछा जाएगा। ठीक है, कि बैक टेंजेंट क्या है, फॉरवर्ड टेंजेंट क्या है। तो बैक टेंजेंट क्या था याद कीजिए, तो it is a line before the starting of curve, curve के पहले वाला लाइन। ठीक है, जो कर्व जो दो स्ट्रेट लाइन से मिलके बना है ना, तो कर्व बनने से पहले वाला लाइन। ठीक है, पहले वाला लाइन को क्या बोलते थे, बैक टेंजेंट, याद है। तो it is a line before the starting of curve, it is also known as rear tangent. तो बैक टेंजेंट को हम लोग रियर टेंजेंट के नाम से जानते हैं। बैक टेंजेंट को किस टेंजेंट के नाम से जानते हैं, रियर टेंजेंट के नाम से जानते हैं। तो दूसरा नाम आपको याद रखना है, कभी-कभी दूसरा नाम से पूछ देता है तो लगता है ये चीज़ तो हम कभी पढ़े नहीं है। ठीक है, जो फर्स्ट नाम बोलते बोलते वो रटा जाता है, दूसरा नाम याद नहीं होता। तो याद करेंगे एक बार मेरे साथ कि बैक टेंजेंट क्या होता है, रियर टेंजेंट होता है। ठीक है, रियर टेंजेंट को ही बैक टेंजेंट बोलते हैं। और होता क्या है, तो कर्व के पीछे वाले लाइन को हम लोग बैक टेंजेंट के नाम से जानते हैं। फॉरवर्ड टेंजेंट क्या है, तो it is a line which start after the end of the curve. ठीक है, कर्व के बाद स्टार्ट होने वाले टेंजेंट को हम लोग क्या कहते हैं, फॉरवर्ड टेंजेंट के नाम से जानते हैं। जैसे दो, दो कर, एक कर्व बना हुआ है, तो कर्व के पहले लाइन, कर्व के बाद लाइन, तो बाद वाला लाइन को ही हम लोग क्या बोलते हैं, फॉरवर्ड टेंजेंट के नाम से जानते हैं। आई होप ये भी पॉइंट क्लियर है, क्लियर है। पॉइंट ऑफ कर्वेचर क्या होता है, तो पॉइंट ऑफ कर्वेचर देखिएगा, पहला जो लाइन था ना, जहां से कर्व स्टार्ट बनना हुआ, यहाँ कोई पॉइंट बना होगा, यहाँ पे एक पॉइंट बना होगा, ध्यान से सुनिएगा, कर्व के पहले वाला स्ट्रेट लाइन और कर्व है, ये दोनों के बीच में एगो कोई तो पॉइंट बना होगा, कोई तो ऐसा पॉइंट आया होगा जहां से चेंज हुआ होगा। ठीक है, तो ये पॉइंट को ही हम लोग पॉइंट ऑफ कर्वेचर बोलते हैं, यानी टी वन। ठीक है, जिसको हम लोग टी से डिनो, टी वन से डिनोट करते हैं, और उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, टी वन, यानी पॉइंट ऑफ कर्वेचर। तो it is a point on back tangent before the beginning या starting of the curve, it is also known as tangent curve point. ठीक है, इसी को हम लोग टेंजेंट कर्व पॉइंट के नाम से भी जानते हैं। ये क्या होता है, कर्व के स्टार्टिंग में और बैकवर्ड के लास्ट में। ठीक है, जो सॉरी बैकवर्ड जो बैक टेंजेंट है उसके लास्ट में और कर्व के जो फर्स्ट में। ठीक है, यानी ऐसे सीधा सीधे बोले तो इस बैक टेंजेंट और कर्व के पॉइंट बीच में पॉइंट बनने वाले को हम लोग क्या कहते हैं, पॉइंट ऑफ कर्वेचर के नाम से जानते हैं। किससे जानते हैं बाबू, पॉइंट ऑफ कर्वेचर के नाम से जानते हैं। क्लियर है यहाँ तक, क्लियर है। चलिए, तो यही है आपका, it is a, uh, point of back tangent before the beginning और starting of the curve, it is also known as tangent of curve point, ठीक है। पॉइंट ऑफ टेंजेंसी क्या है, तो फॉरवर्ड देखिए कर्व बना था और उसके बाद वाला, यहाँ भी तो कोई पॉइंट बनेगा, यहाँ भी तो पॉइंट बने जिसको टी टू बोल रहे हैं, ठीक है। यहाँ भी बना था उसको टी वन बोल रहे थे, यहाँ बना था जिसको टी टू बोल रहे थे। तो पॉइंट ऑफ टेंजेंसी क्या है, तो it is a point of forward tangent at the end of curve, it is also known as curve tangent point. इसको हम लोग किस नाम से जानते हैं, कर्व, अ, कर्व टेंजेंट पॉइंट के नाम से जानते हैं, ठीक है, जिसे हम लोग पॉइंट ऑफ टेंजेंसी भी बोलते हैं और कर्व टेंजेंट पॉइंट भी बोलते हैं। तो आपको जो सुविधा, वैसे तो फेमस क्या है, जो हाँ यहाँ पे जो आगे में लिखा हुआ वही सब फेमस है बोलने में, पॉइंट ऑफ टेंजेंसी क्या है, पॉइंट ऑफ कर्वेचर क्या है, यही सब फेमस है, ठीक है। लेकिन वो सेकेंड नाम भी इसका याद रखना आपको बहुत ज़रूरी है। अब याद कीजिए लॉन्ग कॉर्ड कौन था, तो सबको याद हो गया होगा कि ये आपका कर्व इस तरह से था, तो इसको टी वन बोल रहे थे, इसको टी टू बोल रहे थे। टी वन मतलब point of curvature, T two मतलब पॉइंट ऑफ टेंजेंसी। तो टी वन से टी टू मिलाने वाले लाइन को हम लोग लॉन्ग कॉर्ड बोल रहे थे, जिसको एल से डिनोट करते थे, और इसके मिड पॉइंट को मिड पॉइंट बोल रहे थे, ठीक है। चलिए तो टी वन बता, लॉन्ग कॉर्ड बता दीजिएगा, लॉन्ग कॉर्ड क्या होता है बता दीजिएगा, बताइए तो लॉन्ग कॉर्ड क्या होता है। It is the chord of the curve which joints point of curvature to the point of tangency. Long chord, it is the chord of the curve which joints point of curvature to the point of tangency, ठीक है। पॉइंट ऑफ कर्वेचर और पॉइंट ऑफ टेंजेंसी को मिला देते हैं तो क्या बनता है, लॉन्ग कॉर्ड बनता है। क्या बनता है, लॉन्ग कॉर्ड बनता है। मिड ऑर्डिनेट क्या था, मिड ऑर्डिनेट को याद कीजिए। तो यहाँ पे एक कर्व है, देखिए बना बना के हमेशा दिखाते रहेंगे, ठीक है। ये टी वन है, ये आपका टी टू है, ठीक है। ये दोनों के मिलाने वाले लाइन को हम लोग क्या बोलते थे, लॉन्ग कॉर्ड बोलते थे। इसके पॉइंट में एम दे दिए और इसके मिड पॉइंट में एम दे दिए, ये दोनों को मिला दीजिए, वर्टिकली मिला दीजिए, ये जो वर्टिकली मिला है यही आपका मिड ऑर्डिनेट है। तो it is the distance between, distance between, between मतलब दोनों बीच में, mid point of long chord, long chord के mid point and the mid point of the curve, curve के मिड पॉइंट, लॉन्ग कॉर्ड के मिड पॉइंट, ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पे मिटार के और दूसरा पेन से बनाते हैं। देखिए ये वाला लाइन, ये वाला ब्लू वाला जो दिए ना, यही वाला लाइन को क्या बोलते हैं, मिड ऑर्डिनेट के नाम से जानते हैं। तो आई होप ये भी क्लियर, क्लियर। चलिए अपेक्स और एक्सटर्नल डिस्टेंस क्या है, तो it is the distance between mid point of the curve and intersection point. देखिएगा कहाँ से इंटरसेक्शन पॉइंट था, यहाँ पे कर्व था, यहाँ पे ये लॉन्ग कर्व था, अब याद हो गया होगा, टी वन है, ये टी टू है, ठीक है। तो ये मिड पॉइंट कर्व का, कर्व का, लॉन्ग कॉर्ड का नहीं बोला, लॉन्ग कॉर्ड का नहीं बोला, कर्व का, ये कर्व का यहाँ से यहाँ तक मिलाने वाले को हम लोग क्या बोलते हैं, अपेक्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं, अपेक्स बोलते हैं, ठीक है। तो ये भी क्लियर है, ये भी क्लियर है। तो याद हो गया ना, कर्व के मिड पॉइंट, कर्व के लॉन्ग कॉर्ड नहीं, कर्व और लॉन्ग कॉर्ड में अंतर है, एक कर्व है और ये लॉन्ग कॉर्ड है, ठीक है, ये लॉन्ग कॉर्ड है, ये कर्व है। तो कर्व के मिड पॉइंट और ऊपर इंटरसेक्शन पॉइंट मिलाने वाले को अपेक्स बोलते हैं। क्लियर है, क्लियर है। चलिए तो यहाँ पे हम बोल सकते हैं, यहाँ पे जो इसका डिफिनीशन है, इसका डेफिनेशन है अपेक्स और external distance, it is the distance between mid point of the curve and intersection point, ठीक है। चलिए इंटरसेक्शन पॉइंट क्या है, पहले तो आपको इंटरसेक्शन पॉइंट ही जानना था। तो बैकवर्ड टेंजेंट, ये बैकवर्ड टेंजेंट है, ये फॉरवर्ड टेंजेंट, जहाँ पे मीट कर रहा था उसी को हम इंटरसेक्शन पॉइंट या इसी को वर्टेक्स के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कि when back, back tangent and forward tangent extended they intersect at a point as known as vertex, उसी को हम लोग वर्टेक्स के नाम से भी जानते हैं। डिफ्लेक्शन एंगल क्या है, डिविएशन एंगल, तो ये इंटरसेक्शन हो रहा था ना, ये बाहर वाले एंगल को क्या बोलते हैं, डिफ्लेक्शन एंगल या डिविएशन एंगल बोलते हैं। तो इसको देखते हैं यहाँ पे, तो, अ, when back tangent is extended beyond point of intersection the angle which makes the forward tangent is known as deflection angle, ठीक है। ये एंगल बनाने फॉरवर्ड के साथ जो एंगल बना रहा है उसी को हम लोग डिफ्लेक्शन एंगल के नाम से जानते हैं। तो ये भी पॉइंट क्लियर हो गया, ठीक है। टेंजेंट डिस्टेंस क्या है, तो सिंपल सी बात, यहाँ पे टेंजेंट, यही तो टेंजेंट डिस्टेंस, देखिए कर्व था इंटरसेक्शन पॉइंट वाला, यही यहाँ से यहाँ तक कर्व हो, ए, टेंजेंट, टेंजेंट डिस्टेंस हो गया, ठीक है, यही टेंजेंट डिस्टेंस हो गया। तो it is distance between point of curvature and vertex. Point of curvature, point of curvature कौन होता है, टी वन, टी वन से लेके ये वर्टेक्स तक, जिसको इंटरसेक्शन पॉइंट बोल रहे थे, तो ये डिस्टेंस क्या कहलाता है, टेंजेंट डिस्टेंस कहलाता है। क्लियर है, क्लियर है। तो it is the distance between of curvature and vertex, it also equal to the distance between vertex and point of tangency. कहने का मतलब क्या बता रहा है बाबू, यहाँ पे ध्यान से देखेंगे, ये बता रहा है इस तरह से, ये आपका टी वन हो गया, ये हो गया टी टू हो गया, ये आपका जो इंटरसेक्शन पॉइंट हुआ जिसको हम लोग वर्टेक्स कहते हैं। तो टी वन से डिस्टेंस को हम लोग टेंजेंट डिस्टेंस कहते हैं। तो सेम इधर से भी तो सेम ही चीज़ होगा, तो वही चीज़ बोल रहा है कि सेम उसी तरह से it is also equal to the distance between vertex और point of tangency. Point of tangency कौन वाला, टी टू वाला, ठीक है। तो I hope आज डेफिनेशन क्लियर हुआ है, ठीक है।
कल से हम लोग अभी देख लेते हैं थोड़ा सा कहाँ तक है, डिग्री ऑफ कल कर्व पर कल से चलेंगे। आज ये वाला डिजी डेजिग्नेशन बता देते हैं, ठीक है। Simple circular curve is designated by its radius of by degree of curve. जो भी डिजाइन किया जाता है वो किसके थ्रू किया जाता है, रेडियस और डिग्री ऑफ कर्व पे किया जाता है। ये होता क्या है, मतलब देखिए कैसे कि मान लीजिए कि कर्व है तो ये डिग्री यहाँ पे जो एंगल बनाता है ना, यहाँ पे जो एंगल बनाता है इसी एंगल के पे पता चलेगा ना कि उसका कर्व कैसा है, कर्व कितना बनेगा। मान लीजिए तीस डिग्री है तो ये वाला कर्व कैसा बनेगा, ये मान लीजिए साठ डिग्री है तो इसका कर्व तो और बड़ा बनेगा। तो ये किस पे डिपेंड करता है, तो डिग्री ऑफ कर्व पे डिपेंड करता है। तो वो चीज़ आगे समझाने वाले हैं, ठीक है। और रेडियस का यहाँ पे फार्मूला कुछ दिया हुआ है, तो ये तो आपके लिए ज़रूरी नहीं है, ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ज़रूरी है कि R is equal to W V square upon G P होता है, जहाँ पे जी क्या है आपका सेंटर, इसको क्या बोलते हैं, एक्सेलरेशन है ड्यू टू ग्रेविटी, भी क्या है वेलोसिटी है, ठीक है, डब्लू बाई पी क्या है, ये डब्लू बाई पी क्या है, इम्पैक्ट फैक्टर है। तो ये आपके लिए इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी यहाँ पे लिख दिए सिर्फ फार्मूला, इसको मतलब डेरिवेशन होता है तो डेरिवेशन नहीं करेंगे, खाली आपको इतना याद रख लेना कि radius equal to W V square upon G P होता है, जहाँ पे G due acceleration due to gravity है, we velocity है, और डब्लू बाई पी क्या होता है, इम्पैक्ट फैक्टर होता है, ठीक है। तो बस इतना याद रख लेना। कल से हम लोग कहाँ पे चलेंगे, डिग्री ऑफ कर्व होता क्या है, जो अभी डिग्री ऑफ कर्व समझा रहे थे उसी के बारे में कल से एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है। तो इसी को एक्सप्लेन भी करना है, साथ में डेरिवेशन छोटा सा करना है, ठीक है। और उसका आ, उसके बाद ज़्यादा टॉपिक इसमें है नहीं, यहाँ तक आके ख़त्म हो जाएगा आपका। सबको सबको डिफाइन कर देंगे, डिफाइन कर, करने के बाद यहाँ पे आपको मेथड बता देंगे, कर्व कितने टाइप का है जो बता देंगे, उसके बाद कहानी इसका ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद हम लोग मॉड्यूल नंबर थ्री पे चलेंगे, ठीक है। तो आज का टॉपिक इतना ही तक रहने देते हैं, बाकी हम लोग कल देखते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। थैंक यू सो मच यहाँ तक बने रहने के लिए। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट एपिसोड में, जहाँ पर हम लोग डिग्री ऑफ कर्व से स्टार्ट करेंगे। किससे स्टार्ट करेंगे? डिग्री ऑफ कर्व से करेंगे, ठीक है। तो चलिए आज का आज विदा लेते हैं आपसे। यहाँ पे एक सेकेंड, डिग्री ऑफ कर्व से स्टार्ट।